हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे ए एम और पी एम का फुल फॉर्म क्या होता है, साथ ही इनका हिंदी मतलब भी जानेंगे। ए एम और पी एम कितने बजे से कितने बजे तक होता है, यानी कब ए एम होता है और कब पी एम होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ए एम ए एम का फुल फॉर्म एंटी मेरिडियम होता है और इसका हिंदी होता है पूर्वाह्न। पी एम पी एम का फुल फॉर्म पोस्ट मेरिडियम होता है और इसका हिंदी होता है अपराह्न। ए एम रात के बारह बजे से दोपहर के बारह बजे तक होता है और पी एम दोपहर के बारह बजे से रात के बारह बजे तक होता है। और इसे आसान भाषा में समझने के लिए इस प्रकार से समझ सकते हैं कि सुबह के समय ए एम और दोपहर तथा शाम के समय पी एम होता है। और जैसा कि हम सभी को पता है कि एक दिन में चौबीस घंटे होता है और उसी चौबीस घंटे में ही बारह घंटे ए एम और बारह घंटे पी एम होता है। यहाँ पर दस चालीस ए एम का मतलब है कि सुबह के दस बजकर चालीस मिनट हो रहे हैं और यहाँ पर दस चालीस पी एम का मतलब है कि रात के दस बजकर चालीस मिनट हो रहे हैं। और क्या आप जानते हैं जी एस टी और के वाई सी का फुल फॉर्म क्या होता है? जी एस टी जी एस टी का full form goods and service tax होता है और इसका हिंदी होता है वस्तु एवं सेवा कर। जी एस टी एक टैक्स है जिसका भुगतान आमतौर पर अंतिम उपभोक्ता करता है। के वाई सी के वाई सी का full form know your customer होता है और इसका हिंदी होता है अपने ग्राहक को जाने। के वाई सी मनी लॉन्ड्रिंग और धोखाधड़ी जैसी अवैध गतिविधियों को रोकने के लिए किया जाता है।